हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको स्कॉयर को ट्रिक से कैसे निकलता है जैसे कि हम बताते हैं यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर पांच है और यहां पर यहां पर पांच है मनें सभी संग्या के अंत में पांच है तो इसको हम स्कॉयर को ट्रिक्स हम कैसे निकलते हैं देखे पांच के स्कुइर पंद्र के स्कुइर पचीस के स्कुइर ऐसके तो यहां पर दखूए उसे के यह लगते पांच के स्कुइर में पचीड और यहां लास्ट में मेरा पांच है तो यहां लिखते हैं पांच के स्क्वाइर पच्छीस और यहां सभी के स्क्वाइर लास्ट में पांच ही है यहां पांच के पच्छीस लिख दिए और यहां एक है तो एक में एक जोरेंगे तो दो हो जागा और दो में एक से गुना करेंगे तो दो हो जागा और यहां पर देखिए पांच है तो पांच के स्क्वाइर पचीस और यहां बगल बलसंख्या दो है तो दो में एक जोरेंगे तीन और तीन में इसी दू से गुना कर देंगे तीन दूना चो हो जाएगा चो से पचीस और यहां मेरा पैंटीस है तो लाश्ट में मेरा पांच है तो पांच के स्क्वाइर पचीस और मेरा तीन है तो तीन में एक जूरेंगे तो चार और चार में इसी तीन से गुना कर देंगे तो चारती आई, बारा और यहां पैंटालिस हैं तो पांच के बज़ेगा पचीस और बगलबले संखे मेरा चार है, तो चार में एक जोरेंगे तो पांच और पांच में इसी चार से गुना करेंगे तो 5 होगा 20 और यहां मेरा 5 है तो 5 के स्क्वाइर 25 और यह 5 है बगल बला तो 5 में एक जो रहेंगे तो 6 तो 6 पंचे 30 होगा और यहां 5 के स्क्वाइर 25 उसी संक्या के निकलेगा जिसके अंत में 5 होगा दूसरा संक्या नहीं निकल सकता है जैसे कि 64, 66, 67 यहां निकल सकता है जिसके अंत में 5 होगा उसी संक्या को ट्रिक से निकलेगा और 5 के 25 होगा और यहां 6 में एक जो रहेंगे तो 7 7 चक 42 और यहां मेरा 75 तो 75 के लास्ट मेरा 5 है तो 5 के स्क्वाइर तो 5 के स्क्वाइर होजागा 25 और 7 में एक जो रहेंगे तो 8 और 8 सते 56 और यहां मेरा 85 है तो 5 के स्क्वाइर होजागा 25 चिर्फ आपको 5 के स्क्वाइर लिख देना लास्ट में और इसमें एक जो रहना है और इसी संक्या से गुना कर देना है तो 9 आँ 9 अठे बहुत तर और यहां पर होजागा 5 के स्क्वाइर पचीस और यहां भगल में सिंक्या 9 है तो 9 में एक जो रहेंगे तो 10 होजागा तो 10 नमा नमबे तो ऐसा है यह स्क्वाइर निकलता है जिसके अंत में 5 रहता है तो आई होप यह आपको आचा से समझ में आया होगा इसक्वाइर निकलना तो यदि आप हमारे चैनल पूर नहीं हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीज़ेगा और वीडियो अच्छा लगए हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीज़ेगा तब तक के लिए धन्यवाद